हमारी कंपनी एक नई स्ट्राटिजी बना रही है ताकि हम बढ़ा सके मार्केट पेनेट्रेशन साथ ही ब्रांड लोयल्टी और इन्टैंजिबल आसेट्स इन अबजेक्टिव्स को ध्यान में रखकर हम शुरू कर रहे हैं एक नया प्रोजेक्ट जिसमें हमें चाहिए सेवन मुझे लग रहा है आपकी कंपनी हमारी मदद कर सकती है बिल्कुल सही कहा मिस्टर वॉल्टर हमारे प्रोजेक्ट मैनेजर है वॉल्टर क्या हम यह कर सकते हैं क्या लगता है जी बिल्कुल एंडर्सन हमारे एक्सपर्ट है इन सब लाल लाइन को बनाने के मामले में यह से और कुछ ट्रांस्परेंट क्या आप कर सकते हैं नहीं मुझे लगता है जवाब देने की जरूरत नहीं है एंडर्सन टास्क तैयार है और मैं करना ही है और बाकी तुम्हें एक एक्सपर्ट हो ही रेड लाइन का मतलब यह होता है कि उस लाइन का कलर रेड है अब एक रेड लेकिन मुझे यह यकीन है कि आपका टार्गेट ओडियंस सिर्फ ऐसे लोगों का तो नहीं होगा ना मतलब तुम कहना चाहरो यह हो सकता है देखिए मुरी बात समझे एक लाइन किसी भी कलर की बन सकती है लेकिन अगर आपको रेड लाइन चाहिए तो उसके लिए रेड इ इंक के बारे में कहा यह मैं कैसे समझत आपको ट्रांसपेरिंट का मतलब तो बता होगा mm और ड्रेड लाइन का मतलब भी उमीद है यह तो मुझे आपको नहीं समझाना होगा बिलकुल नहीं आपको बनानी होगी अप्ण लाइन, ट्रांस्परेंट इंग के साथ, क्या आप मुझे बताएंगे कि इसका एंड रिजल्ट आपके दिमाग में किसा दिखता है, क्या कोई किंडर गार्टन चल रहा है, खुद मेरी बात नहीं समझे, हमें इस बहस में अपना वक्त भरबाद नहीं करना चाहिए, टास्क तयार हैं और करना ही है, तुम्हें और कोई सवाल हो तो पूछ लो, वरना टास्क शुरू करो, आप एक्सपर्ट हो यहां, ठीक है, कुछ देर के लिए रंग को भूल जाते हैं, आप और भी कुछ बता रहे थी वो पर्पेंडिकुलर्ट के बारे में, साथ लाइन, सारी कि तो एक्सपर्ट है, दो लाइन्स पर्पेंडिकुलर हो सकती है, साथ लाइन्स एक साथ पर्पेंडिकुलर नहीं हो सकती, मैं आपको दिखाता हूँ, यह एक लाइन है, ठीक है न, और यह दूसरी लाइन, क्या यह पर्पेंडिकुलर है पहली बाली से, वैसे, यह पर्पे और यह तीसरी क्या यह पर्पेंडिकुलर है पहली से हां यह है लेकिन यह दूसरी लाइन को क्रोस नहीं करती यह दोनों पैरेलल है पर्पेंडिकुलर नहीं हम अ शायद मैं यह कह रहा था दो लाइन्स पर्पेंडिकुलर हो सती है लेगी यह कैसा रहेगा? यह एक ट्राइंगल है, यह पर्पेंड्रिकुलर लाइन्स तो बिलकुल नहीं है, और यह तीन है, साथ नहीं. यह ब्लू क्यों है? बिलकुल यही मैं कुछ से पूछ रहा था. क्योंकि मेरे पास ब्लू पैन है, यह एक डेमोंस्रेशन है. यही प्रॉब्लम है, तुम्हारी लाइन्स ब्लू है, इन्हें रेड बनाओ. इससे प्रॉब्लम सॉल नहीं होगा. तुम प्राइ किया बेना कैसे कह सकते हो? रेड लाइन्स बनाओ, फिर देखते हैं. प्रंगों के बारे में बात नहीं कर रहे हैं, है न? यह उसके बारे में है, क्या कहते है, पर्पेंडिक्योलरिटी? ठेक सेट, तुमने हमें कन्फ्यूज कर दिया है. हमें क्या रोक रहा हैं ये करने से? जोमेट्री. भूल ही जाएए. हमारे पास टास्क है, साथ रेड लाइन्स. बीस नहीं, सिर्फ साथ ही है. मैं समझ सकता हूँ, तुम एक स्पेशलिस्ट हो, छोटे क्षेत्र से. तुम शायद बड़ी पिक्चर नहीं देख पा रहे हो. पर सच में, नामुम्किन नहीं है साथ लाइन बनाना. एग्जैटली, कोई रास्ता निकालो. देखो, बहाने तो कोई भी बना सकता है. बुरा मत मानना पर तुमें एक एक्सपर्ट हो. और तुम्हें पता होना चाहिए. ओके, मैं आपको बड़ी आसी दो रेड लाइन्स बना के देता हूँ. और बागी की मैं बनाओंगा ट्रांस्परेंटिंग से. वो दिखेगी नहीं आपको, लेकिन मैं बनाओंगा उनको. क्या ये सही रहेगा? हाँ, ये सही रहेगा. हाँ, और कुछ क्रीनिंग के साथ. और हाँ, क्या मैं पूच सकती हूँ, अगर आप मुझे एक लाइन बिल्ली के बच्चे जैसी बना के दिखा सकते हैं? किसके जैसी? बिल्ली के बच्चे जैसी, मारकेट रसट से पता चलता है हमारे यूजर्स को प्यारे जानवर बहुत पसंद है. नाई. क्यों? देखिए, मैं आपको एक बिल्ली बना के दे सकता हूँ, मैं आटिस नहीं लेकिन कोशिच कर सकता हूँ, लेकिन वो एक बिल्ली होगी, एक बिल्ली और एक लाइन दोनों अलग चीज़े हैं, वो… मज़ गया लेकिन ये मुम्किन नहीं है कि एक लाइन एक बिली की बच्चे जैसी हो पक्षी कैसा रहेगा हाँ तो हम क्या कर रहे थे साथ रेड लाइन्स दो रेडिंग से दो ग्रीन से और बाकी ट्रांस्परेंट से सही सही कहा ना मैंना चलिए तो फिर लगता है सब सही है राइट ओ मैं भूली गई थी एक लाल गुबारा भी बनवाना है क्या आप वो भी बना सकते हैं बहुत बढ़िया एक बिजनेस ट्रिप प्लान करो खर्चा हम देख लेंगे उनकी लोकेशन पर जाना है और गुबारे बनाने हैं बढ़िया मिलना अच्छा रहा शुक्रिया अच्छा रहा फिर जल्दी मिलेंगे अच्छा तुम्हारा क्या प्लान है आज क्या मैं आपसे एक और बात बोल सकती हूँ प्लीज जब आप गुबारे बनाए तो क्या आप उससे बिल्ली के बच्चे जैसा बना सकते हैं बिल्कुल बना सकता हूँ मैं कुछ भी कर सकता हूँ पेशक मैं सब कुछ कर सकता हूँ I am an expert